अले एवरीबन वेलकम तो सारोज मिश्राज यूटीब चैनल में यूटीब चैनल पर आपसे भी का बहुत-बहुत स्वागत है के वियर्ज डारेक्ट रेक्रूट्मेंट 2022 पी आर्टी के कट आफ की बात करेंगे जिसमें एक चीज होती कि फॉर्म कितने फिल हुए तो आपको याद दिला दू मैंने एक वीडियो बनाई थी लास्ट जो फॉर्म पिल अब सब्मिशन हुआ था तो फॉर्म फिल जो लास्ट पर उस डेट पर मैंने वीडियो बना दी थी जिसमें टीजीटी और पी आर्टी म के लिए एपियर हुए थे तो यह बात ध्यान में रखते हैं पांच लाग कैंडिडेट अपियर हुए थे अब इसमें से बीएड वाले कैंडिडेट भी बहुत सारे हैं और पॉर्चे एक इंपॉर्टन चीज है जो कि 16 2022 यह जो पी आर्टी की जो एडवर्टीजमेंट है इसमें साफ-साफ लिख दिया है उन्होंने कि के लिए कि बीएडेट्स के लिए कि बीएड प्रोसर्ट्रस आप सेलेक्शन प्रोसर्स गो थूब्रू भी हो सकते हैं मतलब एक्जाम भी दे लेकिन पैनल में उनका नाम जुड़े गा यह नहीं जुड़े गा डिपेंड करेगा ओंड ने सुप्रीम कोट का decision आ गया है और पहले ही इनोंने mention कर दिया था कि बीएड candidates को तो इस basis पर candidate जो हैं पाँच लाख में बीएड candidates जो एपियर हो है वह और इस basis पर कम हो सकते हैं और जब candidate number of candidate कम होंगे 6000 टोटल वेकैंसी है number of candidate कम हो जाते हैं आपको याद होगा बीच में ऐसा बात हुई थी और मैंने भी वीडियो बनाई था कि दो अलग अलग लिस्ट बनाई जाएगी जिसमें की सेपरेट बनाए गए थे दो अलग अलग लिस्ट एक में बीएड वाले कंडिडेट्स को रखा गया था जो मेरिट लिस्ट पे सेलेक्ट हो रहे हैं इसमे बाद में या तो कमबाइन कर देंगे या फिर उनको डिसिजन लेने में आसानी होगी तो अब जैसा समझ सकते हैं कि बाद वाले कंडिडेट्स कम होंगे तो कुछ पर उसका डारेक्ट असर पड़ेगा कुछ नीचे जाएगी कुछ डिफिनेटली नीचे जाएगा कुछ उतन के लिए 120 प्लस है अगर तो आप तयारी शुरू कर दें फ्लस मैनेस हो सकता है थोड़ा ओवी सी 118 प्लस है तो आप तयारी शुरू कर दें तो यह एक जनरल आइडिया है इसके बेसिस पर आप तो अपनी तयारी इंटर्व्यू की शुरू कर सकते है रिजल्ट डिकलेरेश के अंदर या तेंडर के ऊपर देखने को मिल जाएंगे रिजल्ट्स